Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे 10th standard के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो पार्ट 1 होता है, यानी कि अलजेब्रा सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर नंबर 5 जो हमने शुरुआत किया था फ्रेंड, जो हमारा चल रहा था टॉपिक जिसका नाम है चैप्टर नंबर 5 Probability. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का आपके लिए लेकर आ गए हैं Lecture नंबर 4, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको बता दें कि इसके पहले जस्ट हमने हमारा जो प्रैक्टिस सेट था जिसका नाम था प्रैक्टिस सेट नंबर 5.2, वो हमने प्रीवियस ही डे में खत्म किया था एंड वो बहुत ही सिंपल था, जिसमें आप लोग को जस्ट जो भी ऑब्जेक्ट दिया रहेगा, जो भी क्वेश्चंस पूछा रहेगा उसका सैंपल स्पेस लिखना था and number of sample space को काउंट करके लिखना था। लेकिन आज उसी को आगे बढ़ाते हुए दोस्तों उसका थोड़ा सा एडवांस वर्जन हमें पढ़ना है, यानी कि एक नया प्रैक्टिस सेट की हम शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर 5.3। और इस प्रैक्टिस सेट में जो क्वेश्चन है उसमें नॉर्मली आपको जो भी क्वेश्चंस दिए रहेंगे वो तो आपको उसका सैंपल स्पेस और नंबर ऑफ सैंपल स्पेस तो लिखना ही है, लेकिन साथ ही में आप लोग को कुछ इवेंट्स दिए रहेंगे, ए बी सी डी जो भी कंडीशंस दिए रहेंगे वो कंडीशंस आपको देखना है और उसके हिसाब से एनालाइज करके उसका भी आपको सैंपल स्पेस और उसका भी आपको नंबर ऑफ सैंपल स्पेस जो रहेगा वो आपको तैयार करना है इवेंट्स का। क्लियर है? तो बहुत ही मजेदार प्रैक्टिस सेट होने वाला है और उतना ही ईजी है, उतना ही इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू भी देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट Video. तो Video को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, Video को एंड तक जरूर से देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की। ठीक है, तो प्रैक्टिस सेट नंबर 5.3, इसमें हम लोग को सभी क्वेश्चन में आपको अगेन सेम ही चीज जैसे मैंने बताया, sample space and number of sample space जो है लिखना है। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो आपको पूछा है वो है वन डाई इज रोल। जो पहला कंडीशन दिया है इसमें, वो अगर आपको पूछा है कि वन डाइस जो होता है वो रोल होता है तो क्या चांसेस है सैंपल स्पेस के और कितने सैंपल स्पेस आने के चांसेस है। तो एक डाई जब भी रोल होता है, हमें पता है एक डाई जब भी रोल होगा तो हमारा जो सैंपल स्पेस आता है, ठीक है ना, सैंपल स्पेस जिसको हम लोग लिखते हैं, पूरा का पूरा सैंपल स्पेस के बदले आप सीधा सीधा एस भी लिखोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो एस कितना आ जाता है, we know that ये आता है one comma two comma three comma four comma five six. ये हमने ऑलरेडी देखा हुआ है कि एक जो आपकी लूडो वाली गोटी होती है उसको आप जब गिराओगे तो या तो 1 आएगा, 2 आएगा, 3 आएगा, 4 आएगा, 5 आएगा या तो 6 आएगा, यही 6 चांसेस रहेंगे। यानी कि जो मेरा नंबर ऑफ सैंपल स्पेस रहेगा इसमें वो कितना हो जाएंगे, 6 हो जाएंगे। ठीक है, ये हो गया हमारा सबसे पहले क्वेश्चन का जवाब। लेकिन ये क्वेश्चन नंबर 1 में इवेंट्स भी आपको पूछे हैं बहुत सारे, तो क्वेश्चन नंबर 1 के अंदर भी आपको क्वेश्चन पूछा हुआ है, दैट इज फर्स्ट क्वेश्चन अगर हम लोग कंसिडर करें जो कि आपको पूछा है कि इवेंट ए है जिसमें आपको बोला है कि even number on the upper space, यानी कि आपको ऊपर की तरफ even number on upper face, ऊपर की तरफ जो आपका फेस रहेगा नंबर्स का उसमें इवन नंबर आने चाहिए। तो ऐसे कौन-कौन से नंबर आएंगे, तो उसका अगर हम लोग सैंपल स्पेस लिखे और जिसका नाम हमें ए से लिखना है, ठीक है ना, तो ए जो है क्वेश्चन नंबर 1 जो है आपका ए के फॉर्म में लिखना है आपको। तो ए के फॉर्म में लिखना है, यानी कि ए जो रहेगा आपका वो क्या रहेगा। अब आप देखो यहाँ पे ये जो आपका सैंपल स्पेस है इसके अंदर ऐसे कौन से नंबर है जो अगर आएंगे वो क्या हो जाए, इवन हो जाए। तो इवन मतलब क्या होता है, दैट इज 2 4 6 8, जो मल्टीपल ऑफ टूज होते हैं ना, multiple of 2 is called as even number. तो आप देखोगे तो ये 2, ये 4 एंड ये 6, ये क्या हो जाएंगे आपके इवन नंबर आ जाएंगे। तो 2 कॉमा 4 कॉमा 6 ये हमारा आ जाएगा answer. Sample space of A हो गया और नंबर ऑफ ए कितना है यहाँ पे, number of A will be equal to 3।
समझ में आ रहा है? बहुत इजी था इसको सॉल्व करना, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन इसी में पूछा हुआ है, क्वेश्चन नंबर टू, वन का ही एग्जांपल नंबर टू जो इवेंट पूछा है आपका वो बी के फॉर्म में पूछा है। तो बी एक ऐसा इवेंट है जिसमें आपको बताना है कि अगर ऑड नंबर ऊपर की तरफ आए, पहले इवन नंबर जो अपर फेस पे आ रहा था वो हम लोग ने लिख लिया, अब यहां पे ऑड नंबर के बारे में लिखना है। तो odd number on upper face, ऊपर की तरफ ऑड नंबर अगर आता है तो किस प्रकार हम लोग लिखेंगे। तो बी हमारा इवेंट है, तो B will be equal to odd number क्या होता है, multiple of that is one three five। जैसे कि इवन नंबर जो था, इवन नंबर को छोड़ के जो नंबर्स होते हैं वो ऑड नंबर होते हैं। तो इवन नंबर टू फोर सिक्स है तो ऑड नंबर क्या हो जाएंगे, वन थ्री और फाइव। तो हम लोग सीधा सीधा लिख सकते हैं वन कॉमा थ्री कॉमा फाइव, ये क्या रहेंगे हमारे ऑड नंबर हो जाएंगे। और इसका नंबर ऑफ सैंपल स्पेस कितना हो जाएगा, number of B is equal to कितने हो जाएंगे, थ्री। ये भी कितने, तीन है ना, एक दो तीन, ठीक है। ये हमारा सेकंड एग्जाम्पल का आंसर था। और इसी के अंदर जो तीसरा इवेंट पूछा हुआ है जो कि बहुत सिंपल माना जाता है सी का, तो C will be equal to क्या पूछा है इसमें, सी एक ऐसा नंबर है जिसमें ऊपर की तरफ अपर सरफेस की तरफ क्या पूछा है, उसमें आएंगे prime number, that is prime number on the upper face, prime number on upper face, ऊपर की तरफ क्या आ रहा है, प्राइम नंबर आ रहा है। तो what do you mean by prime number, सबसे पहले ये समझने वाली बात है। तो प्राइम नंबर मतलब क्या होता है, एक ऐसा नंबर होता है जो सिर्फ और सिर्फ खुद के टेबल में ही जाता है और वन के टेबल में ही जाता है और किसी भी टेबल के अंदर नहीं आएगा, उसको प्राइम नंबर बोलते हैं। तो यहां पे आप जब नोटिस करोगे तो ऐसे कौन से नंबर है जो खुद के टेबल में आएंगे, तो सबसे पहले आप देखोगे, और प्राइम नंबर जो होता है ना नॉर्मली वो वन को हम लोग कंसिडर नहीं करते, क्योंकि वन तो ऑब्वियसली किसी के भी टेबल में नहीं जाएगा, वन के टेबल में ही जाएगा, तो वन को हम लोग कंसिडर नहीं करते, स्टार्ट करते हैं हमारे टू से। तो टू हमारा एक प्राइम नंबर है। फिर आप देखोगे तो थ्री भी है एक ऐसा नंबर जो खुद के टेबल में जाता है और किसी के टेबल में नहीं जाता है। फिर फोर, फोर खुद के टेबल में तो जाता है लेकिन टू के टेबल में भी जाता है, तो हम लोग कंसीडर नहीं कर सकते। फाइव, फाइव जो ऐसा नंबर है जो खुद के टेबल में जाएगा, फाइव वन जा फाइव, और वन के टेबल में जाएगा वन फाइव जा फाइव, लेकिन और किसी के टेबल में नहीं जाएगा, तो यानी कि ये भी हमारा क्या हो जाएगा, प्राइम नंबर। वही सिक्स की बात करें तो सिक्स टू के टेबल में भी जाता है, थ्री के टेबल में जाता है, मतलब उसको कंसिडर नहीं कर सकते। तो क्या बच गया, टू थ्री और फाइव, यही मेरे एक ऐसे नंबर है, यानी कि C will be equal to two comma three comma five, यही तीन ऐसे नंबर है जो हमारे प्राइम नंबर अपर फेस पे आ सकते हैं, और इसका नंबर ऑफ हम लोग सी की बात करेंगे तो ये भी हो जाएंगे थ्री। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये पहला क्वेश्चन जो था जिसमें एक ही डाइस को अगर रोल किया जाए, सिर्फ एक ही डाइस को उड़ाया जाए, तो जो सैंपल स्पेस आ रहा था नंबर ऑफ सैंपल स्पेस और तीनों इवेंट, पहला इवेंट था इवन नंबर आने का, दूसरा इवेंट था ऑड नंबर आने का, तीसरा प्राइम नंबर आने का, ये तीनों इवेंट जो है हम लोग ने इजीली इसको सॉल्व करने की कोशिश की है। तो पूरी उम्मीद करता हूं कि आपको पहला क्वेश्चन जो था हमारा इस प्रैक्टिस सेट का, ये आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हमारे सेकंड कंडीशन की तरफ, सेकंड क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। तो इसको रफ कर लेता हूं मैं फटाफट से, एक और क्वेश्चन करा दूंगा, फिर आज का लेक्चर स्टॉप करूंगा। एंड जो रिमेनिंग एग्जाम्पल्स है, काफी एग्जाम्पल्स मैं आपको आज होमवर्क देने वाला हूं क्योंकि बहुत सिंपल है, इतना सिंपल है कि आप लोग इसको प्रैक्टिस कर पाओगे। तो एक और एग्जांपल मैं करा देता हूं आपके कन्वीनियंस के लिए, और बाकी के रिमेनिंग एग्जांपल्स मैं आपको क्या दूंगा दोस्तों, होमवर्क में देने वाला हूं, तो आपको जरूर से करना है, ठीक है। तो इसको मैं सेकंड एग्जांपल हेडिंग डाल देता हूं सबसे पहले question number two of this particular practice set, ठीक है। कंडीशन क्या बोला है इसमें वो हम समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। तो कंडीशन जो है हमारा सेकंड कंडीशन वो है two dice are rolled simultaneously, यानी कि पहला क्वेश्चन ये था हमारा कि सिर्फ एक ही गोटी को उछाला हमने तो one two three four five six आ गया। लेकिन अभी दूसरा कंडीशन ये है कि two dice are rolled, two dice are rolled simultaneously, मतलब एक साथ दोनों को अगर, दोनों डाइस को अगर घुमाया जाए, गिराया जाए तो क्या आएगा आपका, two dice are rolled simultaneously. तो इसका सैंपल स्पेस कैसे लिखेंगे, that is S. Sample space जो रहेगा वो हमारा क्या क्या मानते हैं हम लोग, एस के नाम से मानते हैं, ठीक है। तो एस क्या रहेगा हमारा, तो सबसे पहली बात मैंने आपको ये चीज बताया अभी कि जब दो गोटी एक साथ उछलती है तो सैंपल स्पेस क्या आ सकता है, आप देखोगे, ठीक है, क्या आ सकता है। सबसे पहले आप देखोगे तो वन कॉमा वन आएगा, फिर उसके बाद आप देखोगे क्या आएगा, वन टू आएगा, वन कॉमा टू, फिर वन कॉमा थ्री, फिर वन कॉमा फोर आ सकता है, वन कॉमा फाइव आ सकता है एंड वन कॉमा सिक्स आ सकता है। करेक्ट है, ये समझ में आ रहा है आपको, ठीक है। या तो एक के साथ एक का आएगा, एक के साथ दो, समझ में आ रहा है, ये हमने किया भी ऑलरेडी। तो one one, one two, one three, one four, one five, one six हो गया। फिर वैसे ही आप देखोगे, ठीक है, आप देखोगे इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है ना, क्या आ जाएगा, two one, two two, two three, two four, two five, two six, ठीक है। फिर वैसे ही three one, three two, three three, three four, three five, three six, ये हो गया। वैसे ही four one, four two, four three, four four, four five, four six, ऐसे ही यहाँ पे फाइव वन, फाइव टू, ऐसे आपको करते जाना है, ठीक है ना, five three, five four, five five and last में फाइव सिक्स एंड लास्ट आपका छठवां गोटी that is six one, six two, six three, ठीक है, six three, six four, six five and last में सिक्स सिक्स। इसको कर दो ब्रैकेट क्लोज, ये आपका आ गया सैंपल स्पेस, ठीक है। सैंपल स्पेस आपने लिख लिया। अब नंबर ऑफ सैंपल स्पेस क्या होगा आपका, एन ऑफ एस। तो नंबर ऑफ सैंपल स्पेस कितना होता है, ऑब्वियसली छह गोट, दो गोटी छह छह होते हैं, मतलब यानी सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, काउंट भी कर लो, one two three four five six और ये भी छह, तो सिक्स सिक्स हो गया थर्टी सिक्स, यानी कि नंबर ऑफ सैंपल स्पेस आपका थर्टी सिक्स आ रहा है जब दो गोटी हम लोग उड़ाते हैं। अब इसमें भी बहुत सारे इवेंट्स है। तो पहला इवेंट जो इसमें दिया हुआ है, सबसे पहला जो कंडीशन यहाँ पे दिया हुआ है वो हमें बोला है कि इवेंट ए एक ऐसा है जिसमें जो ऊपर के जो डिजिट्स रहेंगे, the sum of the digits on upper face is a multiple of six, यानी कि कुछ ऐसे नंबर होंगे जिसको अगर मैं जोड़ दूं ना तो क्या हो जाएंगे, मल्टीपल ऑफ सिक्स आ जाएंगे, ठीक है। That is sum of two digits is multiple of six, multiple of six. तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे, ए के फॉर्म में लिखना है, ए हमारा इवेंट है, तो मल्टीपल ऑफ सिक्स वो भी जोड़ के आना चाहिए। पहले देखो वन और वन को जोड़ूंगा तो टू आएगा, तो ये सिक्स के टेबल में तो जाएगा ही नहीं। मतलब कौन से ऐसे नंबर हो सकते हैं जिसको अगर जोड़ूंगा तो यहाँ पे कितना आना चाहिए, कुछ ऐसा नंबर बनना चाहिए और वो सिक्स के टेबल में आना चाहिए। तो सबसे पहले आप देखोगे तो ये वन और फाइव, वन और फाइव को जोड़ूंगा तो वन फाइव सिक्स होएगा और सिक्स वन सिक्स होएगा, मतलब ये सिक्स के टेबल में जाएगा। फिर आप देखोगे तो टू फोर सिक्स होता है, ठीक है, इसके टेबल में जाएगा। फिर आप देखोगे थ्री थ्री सिक्स होता है, ये टेबल में जाएगा। फिर आप देखोगे फोर टू भी सिक्स होता है, इसके टेबल में जाएगा। फिर होता है आपका और कौन से टेबल में जाएगा? देखो five four five nine five six इसमें नहीं जाएगा। फिर आप देखोगे, ठीक है ना, फाइव वन, फाइव वन जा सकता है ना, करेक्ट है, फाइव वन जा सकता है। देखो फाइव वन सिक्स हो गया तो सिक्स के टेबल में जाएगा, सिक्स वन जा सिक्स। फिर आप देखोगे सिक्स के सिक्स में और सिक्स सिक्स ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व सिक्स के टेबल में जाता है, यानी कि हमें छह नंबर मिल गए। तो क्या लिख देंगे यहाँ पे, A is equal to sample space क्या आ जाएगा हमारा, वन कॉमा फाइव एक ऐसा नंबर है, उसके बाद two comma four, three comma three, फिर फोर कॉमा टू, फिर आपका फाइव कॉमा वन एंड लास्ट में एक और है सिक्स कॉमा सिक्स। ये कुछ ऐसे नंबर्स है जिसको हम लोग जोड़ेंगे तो हमारा कुछ ऐसा नंबर बनेगा जो कि सिक्स से डिवाइड हो सकता है। और कितने नंबर ऑफ ए है यहाँ पे, number of A will be equal to कितने हो जाएंगे, one two three four five six. ऐसे नंबर कितने हैं, छह नंबर है ऐसे। तो ये हो गया हमारा सबसे पहले का पहला आंसर जो कि था हमारा ए इवेंट का, इवेंट नंबर ए का, जिसको पूछा था हमें कि sum of the two digit number जो रहेगा वो सिक्स का मल्टीपल होना चाहिए, वो हमने यहाँ पे बताने की कोशिश कर ली। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि इवेंट ए जो है आपको समझ में आ गया। अब बात कर लेते हैं इवेंट बी की। तो इवेंट बी में क्या पूछा है वो बताने के पहले मैं आपको क्या करता हूं, थोड़ा सा इसको रफ कर लेता हूं क्योंकि हमारे पास स्पेस कम पड़ता है ना हमेशा। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूं, पहला क्वेश्चन हमने कर लिया तो इसको मैं रफ करके फिर यहाँ पे बी वाला कराता हूं, ठीक है, ये वाला रफ कर लेते हैं। फिर यहाँ पे बी वाला जो इवेंट है इसको हम लोग कराएंगे। तो बी क्या आएगा, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ मार्कर भी चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको और अच्छे से क्लियरली दिखाई दे, ठीक है। तो बी एक ऐसा इवेंट है, हमें क्वेश्चन पूछा है, बी एक ऐसा इवेंट है जिसको हम लोग जो अपर डिजिट्स रहेंगे यानी कि जो ऊपर दिख रहे हैं यहाँ पे, उसको अगर हम लोग प्लस करते हैं, सम करते हैं, तो एटलीस्ट उसका जो सम होगा वो मिनिमम कितना होना चाहिए, यहाँ पे दस होना चाहिए। तो मिनिमम टेन का मतलब क्या होता है, कम से कम दस। देखो ये बच्चे बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं एग्जाम में भी, मिनिमम एटलीस्ट ये दोनों में चीज में कंफ्यूज होते हैं। मिनिमम का क्या मतलब, मिनिमम टेन बोल दिया यानी कि sum of the two digits is minimum ten. यहां पे लिख देता हूं पहले, sum of two digits is minimum, minimum ten होना चाहिए, ठीक है, मिनिमम टेन होना चाहिए। तो कैसा लिखेंगे हम लोग, मिनिमम टेन होना चाहिए यानी कि कम से कम टेन होना चाहिए, कम से कम टेन यानी कि टेन से कम नहीं चलने वाला, टेन से ज्यादा होना चाहिए। तो देखो ऐसे कितने नंबर है जो टेन से ज्यादा हो सकते हैं। पहले इसको मिटा दो क्योंकि नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे आप, ठीक है ना। ये पहले वाला जो मार्क किया था आपने ये मिटा दो, ठीक है ना। अब देखो कौन से ऐसे नंबर है, दो प्लस करेंगे तो यहाँ पे कम से कम दस आना चाहिए या फिर दस से ज्यादा आना चाहिए, क्योंकि कम दस से कम नहीं चलेगा, ठीक है। तो देखो कौन कौन से है, ठीक है, मिनिमम टेन, देखो मिनिमम टेन कितने नंबर यहां पे दिख रहे हैं, मिनिमम टेन, ठीक है। यहां पे क्लियरली क्वेश्चन बोल के रखा है कि the sum of the digits on the sum upper face is minimum ten, ten numbers होने चाहिए ऐसे। कितने होंगे यहाँ पे देखो मिनिमम टेन, ठीक है। uh, यहाँ पे आप देखोगे सबसे पहले सम करना है आपको यानी कि प्लस करना है, करेक्ट है ना। अपर फेस के ऊपर सम आपको करना है जो कि आपका मिनिमम टेन आना चाहिए, ठीक है ना, कम से कम टेन, यानी कि Six four six five six six, ये आपका दिख रहा है टेन से ज्यादा हो गया, ठीक है। ये तीन नंबर हो गए आपके, ये टेन इलेवन ये ट्वेल्व। फिर आप देखो और कौन से नंबर दिख रहे हैं आपको, दिख रहा है ये हो गया सेवन एट, ये नाइन, ये देखो ये मिनिमम टेन, ये टेन दिख रहा है। और कौन सा टेन दिख रहा है, ये देखो ये टेन दिख रहा है आपको। देखो ध्यान से देखो, मिनिमम टेन आना चाहिए, यानी कि कम से कम टेन, टेन से ज्यादा चलेगा, टेन से कम नहीं होना चाहिए। तो ये वन वन कम है, ये भी कम है, ये भी कम है, ये भी कम है, ये तो कम ही है, ये भी कम है, पूरा कम है, देख लो। फिर ये कम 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 थ्री नाइन तक गया, four one four two four three eight होएगा, ये नाइन हो गया, ये देखो ये टेन हो रहा है, तो फोर प्लस सिक्स टेन हो रहा है, यानी कि ये ले सकते हैं हम लोग। फिर देखो और कुछ ले सकते हैं, ये देखो नाइन हो रहा है, ये नहीं ले सकते, फाइव प्लस फाइव टेन हो रहा है, ये भी टेन हो रहा है, ये टेन हो रहा है, टेन हो रहा है, टेन हो रहा है, यानी कि टोटल कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छह, तो यानी कि टोटल ऐसे छह नंबर है। तो पहले लिख लो कौन कौन से हैं, फोर कॉमा सिक्स है, फिर फाइव कॉमा फाइव है, उसके बाद फाइव कॉमा सिक्स है, ठीक है, ये तीन नंबर हो गए। उसके बाद है सिक्स कॉमा फोर, फिर है सिक्स कॉमा फाइव और तीसरा लास्ट है सिक्स कॉमा सिक्स, यानी कि यही टोटल छह नंबर है। बी कितना हो जाएगा, नंबर ऑफ बी मेरा कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। तो ऐसे टोटल छह नंबर होते हैं जिसको प्लस करके मिनिमम टेन आता है या फिर टेन से ज्यादा आता है। तो मिनिमम बोल दिया मतलब टेन से ज्यादा चलेगा, ठीक है। तो ये था हमारे क्वेश्चन नंबर टू का जो इवेंट नंबर बी आपको पूछा था कि ऐसे नंबर्स आपको लेने हैं जिसको जोड़ के मिनिमम टेन आ जाए, तो आपने जोड़ के दिखा दिए कि ऐसे टोटल छह नंबर है जिसको हम लोग जोड़ के टेन बता सकते हैं। तो ये था हमारा बी का इवेंट। तो उम्मीद करता हूं कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं एक और आखिरी इसमें इवेंट पूछा हुआ है जो कि सी नाम का इवेंट है। तो सी में आपको क्या पूछा हुआ है ये देख लेते हैं और फिर हमारा ये जो क्वेश्चन है कंप्लीट हो जाएगा और फिर हमारा आज का लेक्चर भी हम लोग क्या करेंगे, स्टॉप करेंगे, ठीक है। फटाफट से देख लेते हैं। ओके, तो सी इवेंट हमारा क्या पूछा है ये हम लोग देखते हैं यहाँ पे। तो सी इवेंट एक ऐसा इवेंट हमें बोला है जिसको हम लोग टू डिजिट नंबर को अगर प्लस करते हैं, सॉरी प्लस नहीं करना है यहाँ पे, यहाँ पे टू डिजिट नंबर ऐसा लिखना है कि दोनों के दोनों सेम रहे, दोनों नंबर सेम रहे। तो आपको यहाँ पे क्या कंडीशन बोला है कि two digits are same number, ऐसा नंबर लेना है, two digits are same number. C एक ऐसा इवेंट है जिसमें दोनों के दोनों डिजिट्स जो होंगे वो सेम नंबर के होंगे। तो सी ऐसे कितने हैं, सैंपल स्पेस हम लोग लिखने की कोशिश करेंगे। तो देखो सेम सेम कौन नजर आ रहा है, ये वन वन देखो, ये वन वन सेम आ रहा है, और कौन से टू टू सेम आ रहा है, थ्री थ्री सेम आ रहा है, फोर फोर सेम है, फाइव फाइव सेम है, ठीक है, बाकी मिटा दो, जरूरत नहीं है इसकी। एंड लास्ट में सिक्स सिक्स सेम है, ठीक है ना। लाइन से देखो one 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 two two three three four four five five six six, तो यही नंबर होंगे जो सेम आएंगे ऑब्वियसली। तो लिख दो यहाँ पे वन कॉमा वन, फिर two comma two, three comma three, four comma four, last में five comma five and six comma six. यही टोटल हमारे छह नंबर है। नंबर ऑफ सी कितना हो गया, सिक्स ऐसे नंबर्स है जिनको सेम डिजिट्स आते हैं ऊपर की तरफ अगर देखा जाए तो। क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन आपको बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ गया होगा। तो यही था दोस्तों हमारा आज का Lecture Video एंड आज मैं यहीं पे स्टॉप करूंगा बिकॉज जो बाकी के रिमेनिंग एग्जांपल्स है वो भी इसी प्रकार बहुत सिंपल है। तो मैं पूरी उम्मीद करता हूं एंड मुझे पूरे यकीन है कि आप लोग जो रिमेनिंग एग्जांपल्स है उसको सॉल्व कर पाओगे आसानी से। फिर भी अगर आपको कुछ लगता है, डाउट है, तो you can comment in our comment section also, you have you can comment me on direct message कर सकते हो आप हमारे इंस्टाग्राम पे, वहां पे भी आपको मैं डायरेक्टली रिप्लाई दे दूंगा, ठीक है। टाइम लग सकता है लेकिन फिर भी आपको वहां पे मैं रिप्लाई पूरी देने की कोशिश करता हूं जो भी आपका डाउट रहेगा। तो आज के लिए इतना ही हमारा 5.3 प्रैक्टिस सेट यहाँ पे खत्म होता है। जल्द मिलेंगे आपके सामने एक और नया Lecture Video लेके, जिसमें और भी बेहतरीन टॉपिक्स पढ़ाएंगे आप लोग को और इसके आगे का भी कराएंगे। तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा है हमारा आज का ये Lecture Video दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताना है और अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर करो। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.